हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ bread का दो तरह का नाश्ता जो कि बहुत ही इजी है और बहुत ही चटपटे बन के तैयार हो जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम फ़र्स्ट नाश्ते को देख लेते हैं। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, तो यहाँ पर ना गैस पे आप एक पैन रख लीजिएगा, इसमें एक चम्मच ऑयल डाल दीजिए। ऑयल को अच्छे से गर्म करना है। यहाँ पर लहसुन तीन से चार पीस और एक या दो पीस आप ना हरी मिर्च को लेकर के बारीक चॉप करके इसमें डाल दीजिए। थोड़ा सा सौटे कर लेना है। जब सौटे हो जाएगी तभी यहाँ पर प्याज डालने हैं। तो एक बड़े साइज़ का मैंने प्याज लिया है, इस तरीके से बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करके मैंने डाला है और इसे भी हम इस तरीके से हम चलाएंगे। अब इसके साथ जो भी बाकी सब्जियां हैं इसमें हम ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर डालना है एक कप ना शिमला मिर्च और एक कप ही डालना है, यानी कि अगर छोटे साइज़ का शिमला मिर्च हो तो आप ले लीजिएगा और दो पीस गाजर ले लीजिएगा। इसे भी आप जैसे भी कटिंग करना चाहें आप यहाँ पर कट के कट करके डाल सकते हैं, या तो बड़े-बड़े पीसेस में कट कर लें या तो फिर बारीक कर लें, ठीक है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसके साथ ही में हम डाल देंगे ना टमाटर। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई रखना है। देखिए टमाटर डालने के बाद ना हम यहाँ पर थोड़ा सा सीजनिंग ऐड कर देंगे। देखिए सब्ज़ी को जो है अच्छे से हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, ओवर कुक नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पर मैंने डाल दिया है हाफ टी स्पून नमक और मैंने थोड़ा ही डाला है लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा मैंने डाल दिया है, यानी कि दो से तीन पिंच काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा मैंने डाला है भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। यहाँ पे जो मसाले हैं ना बिल्कुल कम क्वांटिटी में जाएंगे, सिर्फ वन फोर टी स्पून ना चाट मसाला मैंने डाला है, क्योंकि इससे ना एक अच्छा सा टेस्ट आ जाता है इसमें नाश्ते में। और इसमें वन फोर टी स्पून ऑरिगेनो डाल दीजिए। ऑरिगेनो से जो है टेस्ट आपके नाश्ते में बिल्कुल बढ़ जाता है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम इस टाइम पे बिल्कुल लो कर देना है, नहीं तो क्या होगा मसाले जल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब हम यहाँ पर इसे और भी चटपटा बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर यूज़ करने वाली हूँ सॉसेस। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले मेयोनीज़ डालूंगी। तो एक चम्मच भर करके आपको मेयोनीज़ डाल देना है इस तरीके से। और गैस को इस टाइम पे ना बिल्कुल बंद कर दीजिए। अब हमें ज़्यादा इसे ओवर कुक पकाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब यहाँ पे सॉल्ट सॉस डाल करके अच्छे से मिक्स कर देना है। दो से तीन चम्मच आपको यहाँ पर ना टोमेटो केचप डाल देना है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। यहाँ पर आप ना शेजवान सॉस अगर पसंद करना चाहते हैं, पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर वो भी यूज़ कर सकते हैं। डार्क सोया सॉस भी डाल सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो भी सॉस आपके पास अवेलेबल हो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है, इसे रख दिया है साइड में। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। अब यहाँ पर bread लेना है, तो ठीक है, इस bread का ना एजेस भी आपके इसी bread में काम आ जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने गिलास से इसकी कटिंग कर ली है। ये देखिए गोल रिंग में कट कर लिया मैंने।
अब क्या करेंगे, इसके एचेस जो बचे हैं ना तो उसकी उसकी क्या करना है, इस तरीके से एक कॉर्नर को कट करके निकाल लेना है। ये जो कॉर्नर आपके निकल रहे हैं ना, ये भी वेस्ट नहीं जाएँगे, इसी recipe में वो भी यूज़ हो जाएँगे, तो आपका कुछ भी वेस्ट नहीं जाएगा, तो यानी कि कुछ भी बर्बाद नहीं जाएगा। अब क्या करना है कि ये साइड के जो है ना एजेस जो, इसमें आप थोड़ा थोड़ा पानी लगा लीजिए, ठीक है। पानी से अच्छे से ये चिपक जाएगी, इसे हमें चिपकाना है। कोई तो कोई भी ग्लू की ज़रूरत हमें नहीं पड़ेगी, यानी कि मैदे के पेस्ट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पानी से अच्छे से चिपक जाता है। तो ये देखिए अच्छे से चिपक गई ना। तो इस तरीके से आप क्या करें, इस रिंग्स को उठा करके इसमें इसके ऊपर से टॉप पे रख दीजिएगा। तो ये एक नाश्ता और देखने में बहुत अमेजिंग लग रहा है ना। बस ये नाश्ते आपके बनके तैयार हो गए हैं। तो ये देखिए, ये जो कॉर्नर हमारे हमने कट करके निकाला था, बस उसे भी आप इसमें डाल दीजिए। अब इसे मैं आपको दूसरा नाश्ता बना करके दिखाती हूँ कि किस तरीके से हमें करना है। ये देखिए, मैंने इसकी गोल कटिंग कर ली। अब इसके जो एचेस है इसे भी हम कट करके यहाँ पर से निकाल लेते हैं। देखिए, आप इसी तरीके से एचेस जो निकालते हैं, कोई भी ऐसी recipe बनाते हैं तो एचेस आपकी बिल्कुल वेस्ट हो जाती है, बिल्कुल बेकार हो जाती है, आप यूज़ नहीं कर पाते हैं। लेकिन मैंने इस recipe में ना आपको एचेस का भी यूज़ करना बता दिया है कि किस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं, तो आपका कोई भी चीज़ ना बिल्कुल बर्बाद नहीं जाएगा, बेकार नहीं जाएगा। अब क्या करना है कि bread के इस तरीके से bread को लेना है और आप यहाँ पर टोमेटो केचप लगा लीजिए एक चम्मच और इसके ऊपर रख दीजिए ये रिंग्स। तो ये देखिए, ये तो हमारे दो हो गए। अब ये तो ये जो हमारे कॉर्नर जो कटे हुए हैं ना, इसे भी इसमें हम फिल कर देंगे अंदर में, ठीक है। तो इसी तरीके से बाकी जो है आपको जितने भी बनाने हो, मैंने यहाँ पर देखिए चार पीस मैंने तैयार करके रख लिया है। अब करना क्या है कि हमारी स्टफिंग भी ठंडी हो गई है, अब इसे हम स्टफ़ कर लेंगे। तो एक से डेढ़ चम्मच आपको यहाँ पर स्टफिंग को स्टफ़ कर लेना है। अच्छा, स्टफिंग में अगर आप पनीर खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें पनीर भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो जो भी आपको यहाँ पर डालना है वो आपको डाल सकते हैं। कोई भी सब आप अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो बस सिर्फ सब्ज़ी से ही आप इस recipe को तैयार कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही टेस्टी बनती है। अब इसके ऊपर से ना एक एक लेयर आपको यहाँ पर चीज़ डाल देना है। चीज़ ही जो होती है बहुत ही टेम्पटिंग लगती है और बच्चों को ना बेहद पसंद आती है ये सब चीज़ें। तो इस तरीके से आप इसके ऊपर से ना थोड़ा थोड़ा ऑरिगेनो स्प्रिंकल कर लें और चिली फ्लेक्स। तो इस तरीके से आप bread का नाश्ता एक बार ज़रूर से बना करके देखिएगा। जो आप पिज़्ज़ा बाहर से खाते हैं ना, पिज़्ज़ा खाना बिल्कुल भूल जाएँगे, क्योंकि घर में ही इस तरीके से अगर आप नाश्ते तैयार कर ले सकते हैं ना, तो आप बाहर के खाने बिल्कुल भूल जाएँगे। तो यहाँ पर मैंने ऑरिगेनो को स्प्रिंकल कर लिया, थोड़ा थोड़ा चिली फ्लेक्स मैंने डाल दिया। आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप चिली फ्लेक्स को आप जो है स्किप कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा ये नाश्ता बनके तैयार हो गया है। तो चलिए अब इसे हम बेक करते हैं। अगर आप ओवन में बेक करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, डायरेक्ट आप पैन में इसे आप रखना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ना कढ़ाई का यूज़ किया है, तो थोड़ा सा मैंने क्या किया कि प्लेट में ना थोड़ा सा ऑयल को ग्रीस कर लिया अच्छे से, और यहाँ पर मैं बटर का यूज़ कर रही हूँ, मेल्टेड बटर। इसे इसे अच्छे से चारों साइड से मैंने लगा लिया है और ये जो है हमारी कढ़ाई जो है प्री हीटेड हो चुकी है और इसे हम कवर कर देंगे बस दो मिनट के लिए, जब तक चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती है और हमारी जो है ब्रेड क्रिस्पी ना हो जाए। तो दो से तीन मिनट आपको लगेंगे। तो देख सकती हैं फ्रेंड्स, मैंने बहुत सावधानी से इसे निकाल लिया है, चीज़ बहुत अच्छे से मेल्ट भी हो चुकी है। तो ये नाश्ता बन करके बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसे इंजॉय कीजिए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताइए कि आज की recipe कैसी लगी। अब चलिए हम चलते हैं दूसरे नाश्ते की तरफ कि ये भी ब्रेड से ही बना है। तो चलिए इसके लिए हमें क्या चाहिए, दो पीस मैंने बड़े साइज़ के आलू को अच्छे से बॉल करके इसे मैंने मैश कर लिया है और इसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच प्याज और एक चम्मच ही शिमला मिर्च, बिल्कुल बारीक चॉप करके कटिंग कीजिएगा। अब यहाँ पर मसाले जाएंगे तो टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देना है। वन फोर टी स्पून डाला मैंने लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून धनिया पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर सिर्फ इसका कलर के लिए, ठीक है। ये ऑप्शनल है, डालना चाहे तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। वन फोर टी स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर भी जाएगा और इसके साथ ही में मैंने यहाँ पर डाला है गरम मसाला पाउडर वन फोर टी स्पून, ठीक है। तो जो भी आपके मसाले घर में अवेलेबल हैं बस उसी मसाले से ये बहुत अच्छे से आप नाश्ते को तैयार कर सकती हैं। वन फोर टी स्पून ऑरिगेनो डाल दीजिए, इससे जो है टेस्ट बहुत ही इनहेंस हो जाता है इस नाश्ते में। तो इसे जो है अच्छे से क्या करना है, अब हम क्या करेंगे ना, यहाँ पे ब्रेड है तो मैंने यहाँ पे तीन पीस ब्रेड ली है। तो यहाँ पे क्या करना है, ब्रेड को अगर आप ग्राइंड करके डालना चाहें तो इसका पाउडर बना करके आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ना हाथों से क्रश करके इस तरीके से मैं डाल रही हूँ, तो इस तरीके से आप क्रश करके भी डाल सकते हैं। अच्छा, आपकी आलू अगर मॉइस्चर में, आलू में मॉइस्चर ज़्यादा है तो आपके यहाँ पर ब्रेड ज़्यादा लग सकती है। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ दो पीस का ही यूज़ किया है और इसे अच्छे से हम पहले मिक्स करके देख लेंगे, चेक कर लेंगे कितना हमें चाहिए। अगर एक एक पीस आपको ज़रूरत पड़ रही हो तो आप यहाँ पर एक से दो पीस आप यहाँ पर ब्रेड और डाल सकते हैं। मैंने हाँ वन फोर टी स्पून ना चाट मसाला डाल दिया है ताकि एक अच्छा सा टेस्ट आ सकेगा। उसके बाद यहाँ पर अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अच्छा, धनिया पत्ती आप डालना चाहें तो आप डाल सकती हैं, ठीक है। हाथों को अच्छे से पहले साफ़ कर लीजिए, उसके बाद हाथों में ना थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा ताकि ये आलू का मिश्रण आपके हाथ में बिल्कुल नहीं चिपकेगा। इस तरीके से गोल कर लेना है और एक ना टिक्की का शेप देना है इस तरीके से, ठीक है। अब क्या करना है कि उंगली में जो है फिंगर में आप थोड़ा सा ऑयल और लगा लें।
इस तरीके से आप ना डिप कर लेंगे, या तो फिर पानी भी लगा सकती हैं, लेकिन ऑयल से ज़्यादा बेटर होता है। तो इस तरीके से उंगली इसमें डाल देंगे ना फिंगर को, तो इस तरीके से होल हो जाएगी। जिस तरीके से मेदू वड़ा होती है ना, बस उसी का शेप मैं यहाँ पर दे रही हूँ। आप अगर टिक्की का शेप देना चाहें तो टिक्की का भी शेप दे सकती हैं, लेकिन थोड़ा सा देखने में अलग सा लुक आता है तो देखने में अच्छा लगता है और बच्चों को भी अलग लुक बेहद पसंद आती है, तभी बच्चे लोग खाना पसंद करते हैं। तो इस तरीके से ना आप होल कर लीजिए बीच सेंटर पे और इस तरीके से बाकी नाश्ते को आपको तैयार कर लेने हैं। तो इसी तरीके से ना सभी नाश्ते को मैंने यहाँ पर तैयार करके रख लिया है। तो जितने भी नाश्ते आपको बनाने हो बस इसी तरीके से आपको बना करके रख लेने हैं। उसके बाद क्या करना है, नेक्स्ट प्रोसेस देखिए। यहाँ पर दो चम्मच मैंने मैदा लिया है और दो ही चम्मच आपको यहाँ पर ब्रेड क्रम्स डालना है, क्योंकि हम मैं यहाँ पर सैलरी बना रही हूँ, लेकिन बिल्कुल अलग तरीके की, आपको अलग से कोटिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस एक ही बार में आपकी सारी कोटिंग भी हो जाएगी। मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाल दिया, चिल्ली फ्लेक्स डाला और ऑरिगेनो डाल दिया है। बस इतने ही से डालेंगे सब चीज़ें। और अगर आप फ्रेश धनिया की पत्ती डालना चाहें तो आप डाल सकती हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स किया मैंने और थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे हम इसमें और इसे एक अच्छा सा बैटर हमें तैयार कर लेना है। इसका बैटर हमें जो है बिल्कुल गाढ़ा सा हमें रखना है, ठीक है। इस तरीके से मिक्स कीजिएगा। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरीके की हमें रखनी है। तो चलिए अब हम करने करते क्या है कि चल गैस की तरफ चलते हैं। अब एक पीस लेंगे और इसमें हम डीप करेंगे। इस तरीके से अच्छे से हम इसमें कोटिंग कर लेंगे ताकि एक अच्छा सा इसमें क्रंच आएगा। अब क्या करना है कि ऑयल में हमें इसे डीप कर देना है। इस तरीके से सभी नाश्ते आपको इसमें आपको डिप कर देने हैं ऑयल में और कुछ सेकंड इसी तरीके से आपको छोड़ देने हैं, तुरंत टच नहीं करना है। इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है। गैस का फ्लेम ना बिल्कुल ही मीडियम रखिएगा, मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे आपको अच्छे से क्रिस्पी और करारा होने तक आपको फ्राई करना है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कि एक साइड बहुत अच्छा सा इसमें कलर आ चुका है और ये देखिए दोनों साइड से बहुत अच्छा प्यारा सा कलर आ चुका है। तो चलिए ये तो नाश्ते बिल्कुल बनके तैयार हो गए हैं। तो आज की recipe आपको पसंद आई दोस्तों तो please like share and subscribe ज़रूर से कीजिएगा और ना इस recipe को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों में, अपनी फैमिली में। तो ये देखिए ये बहुत ही टेम्पटिंग सा नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। तो मैंने आपको ब्रेड से दो तरह के, के नाश्ते आपको बनाना बता दिया है जो कि बिल्कुल वेस्ट नहीं गए हैं, सभी एच एस भी आपके काम में आ चुके हैं। तो ये नाश्ता आप ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अलग तरीके की है। तो चलिए इस recipe को आप कब बना रहे हो मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा फ्रेंड्स। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। आप कौन सा recipe देखना पसंद करेंगे मुझे इस कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा। चलिए फिर मिलते हैं एक नई recipe.